Hello everyone, welcome back to A A online solution. आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेन का मैथ 4.1 और ये है Ncert का मैथ, ठीक है ना। काफ़ी मज़ेदार का चैप्टर है, काफ़ी अच्छा सवाल है। इससे पहले जो चैप्टर था वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड था, मतलब सॉल्यूशन ज़्यादा करना पड़ता था और काफ़ी 3.6 तक लग गया है ना। और 3.7 जो है वो उसका वो एडवांस वाला है, बट वो सवाल वगैरह आता नहीं, तो इसलिए मैंने उसको स्किप कर दिया। अब 4.1 पढ़ेंगे, ठीक है ना। द्विघात समीकरण चैप्टर का नाम है। अगर इसको डिटेल से पढ़ना होगा तो यूट्यूब में वीडियो मैंने पढ़ाया है लैब में, वो जरूर देखिएगा। बट अभी हम लोग यहाँ पे चैप्टर पढ़ने वाले हैं। द्विघात समीकरण किसे कहते हैं, कैसे पहचानते हैं द्विघात समीकरण, और इसमें प्रश्नों को कैसे हल करते हैं, ये सारी बातें हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। और इसी एक्सरसाइज में 4.1 प्रश्नावली में ही पूरा समाप्त करने वाले हैं। तो वीडियो थोड़ी जितनी देर बनेगी पेशेंस रखिएगा, दिल थाम के रहिएगा और पूरा पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। चलिए, अगर आप लोग 2025 में एग्जाम देने वाले 2025 में, तो हमारा रफ्तार बैच में ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पर लाइव क्लास, रिकॉर्ड वीडियो सब कुछ अवेलेबल है हर एक सब्जेक्ट का। ये मोबाइल नंबर आपको दिख रहा होगा, कॉल मैसेज जरूर कीजिएगा डिटेल्स मालूम करने के लिए। शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है कि जांच के निम्न में से द्विघात समीकरण है कौन है, ये बताओ। मतलब जांचना है कौन द्विघात समीकरण है, कैसे जांचेंगे? आइए वन बाई वन करके बनाते हैं, है ना। इसको जांचते कैसे, पहले इसको बना लेंगे फिर इधर घुमाएंगे इसको। देखिए द्विघात समीकरण किसको कहता है, नाम पता है, यहाँ पहले समझ लीजिए। द्विघात क्या बोला गया, द्विघात। द्विघात समीकरण में कोई भी अगर समीकरण बना हुआ है, कोई भी अगर समीकरण लिखा हुआ है, तो उसमें जो है ना बड़ा से बड़ा पावर दो होगा, ठीक है ना। दो से बड़ा पावर नहीं होगा। अगर अगर दो से बड़ा पावर होता है तो वो द्विघात समीकरण नहीं होगा। और अगर समीकरण में दो पावर है ही नहीं तो भी नहीं होगा। मतलब अगर x प्लस वन बराबर जीरो कर दे तो क्या ये होगा द्विघात समीकरण? नहीं होगा। स्क्वायर कर देंगे तो हाँ ये हो जाएगा। अगर हम बोले भाई कि x पर पावर थ्री भी हो, x पर पावर टू भी हो, प्लस वन बराबर जीरो, तो द्विघात समीकरण होगा? नहीं होगा, क्योंकि द्विघात में दो ही होना चाहिए सबसे बड़ा पावर। यहाँ देखिए सबसे बड़ा पावर तीन है तो त्रिघात समीकरण हो जाएगा, बट हमको त्रिघात पढ़ने की आवश्यकता नहीं, द्विघात पढ़ना है। अब यहाँ पे सवाल कुछ इस प्रकार दिया हुआ, तो हम इसको कैसे जांचेंगे कि ये द्विघात समीकरण है कि नहीं, इसको कैसे जांचेंगे? तो इसको हल करके देखना पड़ेगा। वैसे ये ऑब्जेक्टिव में सवाल आएगा, ये सब्जेक्टिव में बल्कि ऑब्जेक्टिव आएगा। तो ऑब्जेक्टिव में कितना फास्ट आप हल कर पाते हो, हल करने का आपके पास टैक्टिक्स कितना अच्छा है। देखिए ये ए एक्स प्लस वन का स्क्वायर है, तो यानी कि एक्स प्लस वन का स्क्वायर मतलब ए प्लस बी का होल स्क्वायर है ना। तो A square plus B square plus two A B, two A B, तो टू एक्स हो गया। यहाँ पे टू एक्स माइनस थ्री, देखिए अगर इसको मैं हल करता हूँ, एक्स स्क्वायर हो जाता है, प्लस टू एक्स है, प्लस वन एकम वन और टू एक्स माइनस थ्री, यहाँ से टू एक्स टू एक्स कट जाता है, तो एक्स स्क्वायर और तीन इधर लाइए तो वन प्लस थ्री बराबर जीरो, ठीक है।
एक्स स्क्वायर प्लस फोर। देखिए लास्ट टाइम देखिए हमारा एक्स स्क्वायर आ गया। वैसे अगर ऑब्जेक्टिव में सवाल आएगा तो इतना हल करने का आवश्यकता नहीं है, आप यहीं से पता कर लीजिए कि क्या एक्स स्क्वायर हमेशा तक रहेगा या एक्स स्क्वायर कट जाएगा, ये दिमाग में रखना है। पहले ये देखना है कि एक्स स्क्वायर ही बड़ा है कि एक्स क्यूब बड़ा है। अगर एक्स क्यूब बड़ा है नहीं कट रहा तो, तो द्विघात समीकरण नहीं होगा। अगर एक्स स्क्वायर और कहीं कहीं तो आपको चेक करना पड़ेगा क्या एक्स स्क्वायर एक को भी रहेगा काम चल जाएगा, या दो को भी, एक से ज़्यादा भी रहेगा काम चलेगा, नहीं रहेगा तो नहीं होगा। तो ऑब्जेक्टिव आएगा तो इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको दिखाना नहीं है बना के, आपको बना खाली रंगना है, तो बोलेंगे हाँ है ना, अतः यह द्विघात समीकरण है, क्योंकि देखिए बड़ा पावर क्या आ गया, दो आ गया। अब देखिए उसी तरह से इस सवाल देखिए, इसको बनाते हैं है ना, फिर एक जगह अलग रख देंगे। ये देखिए ये x square minus two x है, x square minus two x है। यहाँ देखिए माइनस प्लस माइनस तीन दूना छः, minus plus minus minus plus two x. देखिए अगर इसको हम हल करते हैं तो क्या एक्स स्क्वायर है रहेगा या खत-, खत्म हो जाएगा? सोचो, क्योंकि एक्स स्क्वायर कटेगा जब एक्स स्क्वायर कहीं और पर रहेगा तब तो, तो यहाँ तो कहीं है नहीं। चलो मैं बना के पूरा दिखाई देता हूँ आपको, लेकिन पूरा एग्जाम में बनाने की आवश्यकता नहीं है। ये सबको इधर लेके चले आओ, माइनस टू एक्स है, माइनस ई, ई आ जाएगा तो क्या होगा, माइनस हो जाएगा, आई प्लस हो जाएगा सिक्स। देखिए एक्स स्क्वायर ये कितना हो गया, माइनस फोर एक्स हो गया, प्लस छः। देखिए यहाँ पे सबसे बड़ा पावर क्या है, दो ही है, तो बोलेंगे हाँ अतः यह द्विघात समीकरण है। तो आप कितना फास्ट इसको बना पाते हैं, कितना लाइन बना के आपको खुद पता चल जाए कि ये द्विघात समीकरण है कि नहीं। ओके, आपको शो नहीं करना, अगर इतने में समझ में आ जा रहा, हाँ देखिए बड़ा ये तो खाली बस इसको देखना है, पहले तो देखना है कि तीन पावर है कि नहीं, तीन पावर नहीं है, चलो अब दो पावर देखो, स्क्वायर दिख रहा, अब ये दिमाग में लगाओ क्या स्क्वायर कटेगा किसी से, किसी से नहीं कट सकता है, बस इतने में समझो कि हाँ द्विघात समीकरण है, ठीक है। चलो तो ये मैं बता दे रहा हूँ यहाँ पे, लेकिन ऑब्जेक्टिव में आपको इतना बनाना नहीं, टाइम किल नहीं करना है, ठीक है, हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये है नेक्स्ट तीन नंबर, कैसे बनाएंगे देखिए x माइनस टू, अब इसको तो बनाना पड़ेगा थोड़ा सा, इसको इससे गुना करो, x को x से, x को वन से, ठीक है ना, तो x को x से गुना करेंगे x स्क्वायर आ जाएगा, x को वन से करेंगे तो x हो जाएगा, फिर टू को इससे और टू को वन से, तो minus plus minus two x हो जाएगा, minus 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 plus minus two. यहाँ, यहाँ भी कम, कम करेंगे, x को x से गुना करेंगे एक्स स्क्वायर हो जाएगा, x को थ्री से करेंगे थ्री एक्स हो जाएगा। माइनस वन को एक्स करेंगे माइनस एक्स हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस एक दिया तीन। अब फिर देखो ध्यान से, क्या एक्स स्क्वायर कट सकता है? बिल्कुल हम काट सकते हैं। एक काम करो ना, एक काम करो, हम क्या करें, आ, ऐसे भी काट सकते हैं आप। अगर इसको इधर नहीं लाएँगे, देखो हम जानते हैं कि एक्स स्क्वायर प्लस में है, इधर आके क्या बनेगा, माइनस बनेगा, तो ये प्लस में है और वो आके माइनस बन जाएगा तो कट जाएगा। तो याद रखो जब समीकरण आप बना रहे हो, बीच में बराबर वाला सवाल है और दोनों तरफ सेम सेम लिखा हुआ है, प्लस में दोनों या दोनों प्लस, दोनों प्लस में या दोनों माइनस में, तो उसको काट दीजिएगा। ये देखो हम ऐसे काट देंगे। अब देखो ना भाई स्क्वायर तो कहीं पे दिख ही नहीं रहा, खैर इसको हम सुधार के देते हैं। ए टू एक्स में से एक एक्स घटेगा तो माइनस एक्स होगा, माइनस टू, और सबको इधर लाओ, थ्री एक्स में से एक एक्स घटेगा तो टू एक्स प्लस में इधर आके बनेगा minus two x minus plus three बराबर जीरो। और क्या हो सकता है, देखो ये हो गया टू ए वन कितना थ्री एक्स हो गया, तीन में से दो घटेगा एक हो गया, तो स्क्वायर है नहीं है ना, अतः यह द्विघात समीकरण नहीं है। ठीक है, चलिए ये सवाल देखिए, इसके बाद ये सवाल देखिए, इसको कैसे बनाएँगे, ऐसे इसको भी गुना करना है। एक्स को इसे गुना करेंगे कितना होगा, टू एकम two, two x square, x को वन से करेंगे तो क्या होगा, एक्स हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस तीन दूना छः एक्स, माइनस प्लस माइनस तीन एकम तीन। यहाँ देखो एक्स को एक्स करेंगे एक्स स्क्वायर और फाइव से करेंगे तो फाइव एक्स हो जाएगा। फिर आप ध्यान से देखिए क्या एक्स स्क्वायर कटेगा या रहेगा, इसको ध्यान देना, कटेगा या रहेगा। तो देखिए यहाँ पे टू एक्स है, यहाँ पर एक्स, टू एक्स स्क्वायर एक बार, मतलब यहाँ पे एक्स स्क्वायर दो बार है, यहाँ पर एक बार है, तो अगर कटेगा तो एक तो बच जाएगा। चलो ऐसा काम करते हैं, सबको इधर लाओ, सबको two x square plus x minus six x, इसको घटा दो, और क्या छः में से एक घटेगा है ना, छः में से घटेगा minus five x minus three, इधर लाइए तो क्या होगा माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस फाइव एक्स बराबर जीरो हो जाएगा। आ, नहीं भी ला सकते, खाली एक्स को भी ला के आप बता सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। टू एक्स स्क्वायर में से इसको हटाएँगे तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर और पाँच पाँच माइनस दस एक्स और माइनस थ्री बराबर जीरो। देख रहे हैं बड़ा है, यहाँ पे सबसे बड़ा पावर दो है, अतः यह द्विघात समीकरण है। अपने कॉपी में ऐसे बना लीजिएगा कि हाँ भाई ये द्विघात समीकरण है। ठीक है, इसको हम ऐसे कर लेते हैं, इसका पीडीएफ देना होगा ना, इसका पीडीएफ मिल जाएगा आपको, कोर्स में मिलेगा पीडीएफ। ओके।
चलिए अब है हमारा पांचवा सवाल। तो ये सब ऑब्जेक्टिव आएगा, फटाफट ऐसे बना लेना है। देखिए गुना करना, गुना तो करना पड़ेगा। टू को, टू एक्स को एक्स करेंगे, टू एक्स स्क्वायर माइनस दो तिया छः x minus plus minus one x minus minus plus तीन एकम तीन, यहाँ x square minus x, x square plus minus minus x plus five x plus minus minus पाँच। यहाँ पे भी वही काम करेंगे भाई, ला दो सबको इधर ला दो। टू एक्स स्क्वायर है, छः और एक कितना हो गया सेवन हो जाएगा प्लस तीन, एक्स स्क्वायर आएगा तो क्या होगा माइनस में, ये देखो पाँच में से एक्स, पाँच एक्स में से वन एक्स घट जाएगा तो फोर एक्स बचेगा प्लस में, इधर लाएगा तो क्या होगा माइनस में फोर एक्स माइनस फाइव बराबर जीरो। टू एक्स में से वन एक्स घटेगा तो क्या होगा एक्स स्क्वायर होगा। सेवन एक्स और फोर एक्स दोनों माइनस में है तो माइनस टेन एक्स, और पाँच में से तीन घटेगा माइनस सात चार ग्यारह एक्स है ना, अब पाँच से तीन घटेगा माइनस टू बराबर जीरो। तो बोलेंगे हाँ स्क्वायर है यहाँ पे आता है या ये खाली टाइम पास हो रहा है, आपको हम समझा रहे कैसे बनाना है, बना के चेक करना है, ठीक है ना। अगर आपको बनाना नहीं आता तो मैं बना के दिखा दे रहा हूँ भाई कि देखिए कैसे प-, पहचानेंगे द्विघात समीकरण है या नहीं है। चलिए इसको बनाते हैं। <clears throat> देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर है plus three x plus one बराबर, ये देखो ई भी, ई एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर ऐसे है, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया A square plus B square, तो दो का स्क्वायर चार माइनस टू ए बी, दो और दूना चार, ये तो पता है, इतना तो शॉर्ट कर सकते हैं। आ, अब देख लीजिए भाई आराम से कट जाएगा ये दोनों, इसको काट दो और यहीं से, यहीं से काट दो, खल्लास कर दो, यहीं से काट दो। अब क्या बचा थ्री एक्स प्लस वन, इधर ला दो सबको minus four plus four x बराबर जीरो। थ्री एक्स से फोर एक्स कितना हो गया सेवन एक्स हो गया, चार में से घटेगा थ्री बराबर जीरो। देखिए स्क्वायर है यहाँ पे नहीं, हालांकि हम यहीं पे समझ गए थे हम, हालांकि जब यहाँ पे काटे थे तभी पता चल गया स्क्वायर यहाँ पे अब नहीं बचा, जब स्क्वायर ही नहीं बचेगा तो द्विघात समीकरण नहीं होगा। तो लिखना है अतः यह द्विघात समीकरण नहीं है। क्लियर हो गया? चलो तो ये आपको समझ में आ गया अच्छे तरीके से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये है भाई कुछ और क्वेश्चन है इसको देखिए कैसे बना हुआ है।
एक, अब देखो एक्स प्लस टू का होल क्यूब है, अब ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला पता लगेगा तो बना पाएंगे आप। तो क्या होता है formula, a cube plus b cube, तो दो का cube plus three a square b, three a square मतलब x square b plus three a b square यानी कि दो का स्क्वायर। आई गुना करो, दो को एक गुना करेंगे टू एक्स क्यूब हो जाएगा और टू एक्स को वन से गुना करेंगे टू एक्स हो जाएगा। तो क्यूब यहाँ पे है, खत्म होगा पूरा, क्योंकि क्यूब को खत्म करेंगे तब ना द्विघात समीकरण गिनेंगे। तो क्यूब यहाँ पे एक बार है, यहाँ पे देखिए दो बार, कभी खत्म हो ही नहीं सकता ये। चलो इसको बना ही लेते हैं पूरा, है ना। एक्स क्यूब है यहाँ पे, और लाइए इसको उठा के इधर, तो माइनस टू एक्स क्यूब हो जाएगा। और दो का स्क्वायर कितना, दो का क्यूब कितना होता है आठ, तीन दूना सिक्स एक्स स्क्वायर, दो दूना चार, चार तिया बारह एक्स, सबको इधर लाओ, ये तो आ गया प्लस टू एक्स बराबर में क्या हुआ जीरो। देख लो भाई, टू एक्स क्यूब में से वन एक्स क्यूब घटेगा तो माइनस एक्स क्यूब बचेगा, ठीक है। और स्क्वायर यहाँ पे मतलब एक अरेंज करते हैं सिक्स एक्स स्क्वायर, और देख लो बारह और दो कितना हो गया चौदह हो गया, और बच गया आठ प्लस आठ। तो देखो यहाँ पे सबसे बड़ा पावर क्या है, तीन है, तो ये तो द्विघात समीकरण नहीं होगा, तो बोलेंगे अतः यह द्विघात समीकरण नहीं है, ठीक है, अतः यह द्विघात समीकरण नहीं है। क्लियर। चलिए ये सवाल देखिए, ए माइनस बी का होल क्यूब दिया हुआ है, इसको बनाइए। देखिए एक्स क्यूब लिख लेंगे यहाँ पे, माइनस फोर एक्स में से वन एक्स, अच्छा फोर एक्स से वन एक्स कितना हो गया फाइव एक्स प्लस वन, यहाँ पे ए माइनस बी का whole cube, a cube square, यहाँ पे, यहाँ पे स्क्वायर दिया हुआ, ठीक है ना, यहाँ पे स्क्वायर दिया हुआ है तो इसलिए मेरे को लग रहा था क्वेश्चन मिस्टेक, यहाँ पे स्क्वायर होगा, तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर है माइनस एक्स प्लस वन बराबर जीरो, इधर है ए माइनस बी का होल क्यूब, तो a cube plus b cube, तो दो का क्यूब कितना होगा आठ, minus three a cube, a cube minus b cube, sorry a cube minus b cube आठ, लिखो एक पूरा लिखते हैं a cube minus b cube minus three x square, three x a square b, three a square b plus three a b square, ऐसे। तो देखो यहाँ पे क्या होगा एक्स क्यूब और ये वाला एक्स क्यूब, अच्छा सिंपल तो यहाँ पे कट जाएगा ना, एक्स क्यूब यहाँ पे एक बार, यहाँ पे एक बार कट गया। अब यहाँ पे दिख रहा है स्क्वायर ही बच रहा है, एक्स क्यूब का कहानी खत्म हो गया, तो ये द्विघात समीकरण हो सकता है ये। आ, देखो चार एक्स स्क्वायर है ना, फोर एक्स स्क्वायर है, इधर है थ्री एक्स स्क्वायर, इधर लाइए इसको उठा कर, नहीं अच्छा पहले एक लाइन अरेंज करते हैं क्योंकि वहाँ पे फॉर्मूला बना हुआ है। चलो एक लाइन हम अरेंज करते हैं, दो पर पावर क्यूब कितना होगा माइनस आठ, तीन दूना छः एक्स स्क्वायर और दो चार चार तिया बारह।
एक्स, ठीक है। अब इसके बाद देखिए स्क्वायर इधर लाइए तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर और ये सिक्स आ जाएगा तो क्या होगा, प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर। उसके बाद सबको इधर ला दो यार, और क्या, माइनस एक्स इधर है, प्लस वन है, लाओ आठ भी लाओ तो प्लस हो जाएगा, ये भी लाओ तो हो जाएगा माइनस बारह एक्स बराबर में जीरो। नहीं भी लाएंगे तो चलेगा, ला देंगे तो भी चलेगा, ठीक है। स्क्वायर छः और चार कितना होगा, छः में चार घटेगा ना, टू एक्स स्क्वायर, और बारह एक्स में से एक एक्स घटेगा, बारह एक्स और एक एक्स दोनों माइनस में ना, तेरह एक्स हो जाएगा, आठ एक नौ। ये नाइन को हम उधर भी लिख सकते हैं, इधर भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अब देखिए इसमें सबसे बड़ा पावर कितना है, दो है, तो बोलेंगे हाँ अतः यह द्विघात समीकरण है, ठीक है। तो ये हमारा जो है यहाँ तक क्लियर हो गया, सबको समझ में आ, आ गया होगा, क्लियर है। तो अब जो है इसका क्वेश्चन नंबर टू पढ़ते हैं। तो वन में था, अब टू में देखिए सवाल क्या बोलता है। हमको टू में ज़्यादा कुछ करना नहीं है, सवाल जो बोलता तो नहीं करना है, द्विघात समीकरणों को बस निरूपित करिए, मतलब द्विघात समीकरण लिख दे, बता देना है। मतलब अभी आपको सीखना है कि द्विघात समीकरण कैसे बनता है, यानी कि वर्ड प्रॉब्लम से सीखना है द्विघात समीकरण कैसे बनाते हैं। और द्विघात समीकरण जब बन जाएगा तो क्वेश्चन हल करना आसान हो जाएगा। तो अभी हमको हल नहीं करना है, अभी हमको लंबाई चौड़ाई ज्ञात नहीं करना, खाली बोल रहा है कि हमें भूखंड की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी होगी, करने नहीं बोल रहा है, बस खाली हमको इक्वेशन बना देना है। बहुत सिंपल है इक्वेशन बनाना, देखिए। और सब इस, इस तरह का मैथ का सबसे बेसिक यही होता है। अगर आपको इक्वेशन बनाने आ गया, समझ लीजिए कि आपको ये बनाने आ गया, बाकी तो द्विघात समीकरण कैसे बनते हैं, गुणनखंड वगैरह करने आ ही आता ही होगा आपको। तो इक्वेशन बनाना सबसे बड़ी बात है। देखिए सवाल क्या दिया हुआ है, आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल दे दिया है पाँच सौ अट्ठाईस मीटर स्क्वायर, ठीक है। अब बोलता कि लंबाई जो है ना उसकी चौड़ाई से कि, कि दुगने से एक अधिक है। कौन है दुगना बताओ? लंबाई जो है ना, लंबाई चौड़ाई के दुगने से एक अधिक है, मतलब लंबाई ज्यादा है चौड़ाई के ऐसे भी तो लंबाई ज्यादा होगा, आयत आयत में लंबाई ज्यादा होता है, लेकिन कितना ज्यादा है तो बोलता है लंबाई जो चौड़ाई के दुगना से एक ज्यादा लंबाई है। तो पहले मेरे को पता चल जाए कि लंबाई कितना है चौड़ाई कितना है। देखिए माना कि आयताकार भूखंड ना की लंबाई चौड़ाई पहले मानेंगे, चौड़ाई को मान लेंगे क्या, एक्स मीटर मान लेंगे। अब बोलता है चौड़ाई एक्स है तो इसलिए लंबाई क्या हो जाएगा, अब बोलता है लंबाई क्या कि चौड़ाई के दुगना, तो चौड़ाई एक्स है तो क्या टू एक्स हो गया, ये दुगने से एक अधिक है, है ना, दुगने से एक अधिक है, तो लंबाई एक्स है चौड़ाई टू एक्स प्लस वन है। अब यहाँ पे प्रश्न में आयताकार क्षेत्रफल दिया ना, इसलिए प्रश्न से।
क्या लिखा हुआ? आयताकार, आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ क्षेत्रफल देखिए तो 528। अब बताइए आयत का क्षेत्रफल आयताकार हो या आयत हो, बात एक ही है ना। क्या होता है क्षेत्रफल? आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुना चौड़ाई। अगर हिंदी में लिखे तो लिख सकते हैं, लंबाई गुना चौड़ाई बराबर 528। अब आप लोग खुद बना लीजिएगा आराम से, है ना, कि लंबाई कितना भाई, लंबाई कितना देखो टू एक्स प्लस वन जो है लंबाई है और चौड़ाई कितना एक्स है बराबर 528। तो गुना करेंगे टू एक्स को वन से तो टू एक्स स्क्वायर और एक्स को वन से गुना करेंगे एक्स, ये 528 को इधर लाइए 528, बस इतने करके छोड़ देना, यही आंसर बोल रहा। खाली बोला समीकरण बनाइए, है ना, समीकरणों को निरूपित कीजिए। अब देखिए इतना बनाने आ गए तो अब आपको गुणनखंड बनाए ना जी, कैसे गुना करते हैं, तोड़ जोड़ के लाते हैं, जोड़ के चाहे घटा करके, तो दो ठो वैल्यू निकलता है। तो अभी हम गुणन खाली हम लोग को सीखना है कि समीकरण कैसे बनाएं, समीकरण बनाना सीख जाइएगा। और इसके अगला एक्सरसाइज में होगा शायद इसका बोलेगा, यही क्वेश्चन दिया रहेगा, ऐसे दिया रहेगा, इसी टाइप का क्वेश्चन रहेगा, बोलेगा लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करें, तो सेम यही प्रोसेस करना है। इसके अगला जो है हमको गुणनखंड करना पड़ेगा, जैसे शुरू में बनाए थे, है ना, बहुपद में बनाए आप लोग गुणनखंड। चलिए क्लियर। अब दूसरा देखिए, दूसरा क्वेश्चन ऐसे दिया हुआ है, देखिए दूसरा क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। दूसरा क्वेश्चन बोलता है दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल 306 है, तो हमें पूर्णांक ज्ञात करने की आवश्यकता है। इसमें भी निकालना है समीकरण, उसी दो का ही वन टू है। तो दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक, क्रमागत मतलब, अ, एक है फिर उसके बाद दूसरा है, ऐसे मतलब एक तो दो, तीन तो चार, पाँच तो छः, ऐसे दस तो ग्यारह, ऐसे बोल रहा। अब हमको पता नहीं कि कौन है पहले, कौन है पहले तो पता नहीं है कि प-, पहला क्रमागत तो कौन है। अगर पहला पता चलेगा तब ना, अगर पहले मालूम रहेगा दस तो अब ग्यारह होगा, पहले मालूम रहेगा पंद्रह तो अभी सोलह होगा, लेकिन पहले के बारे में तो पता नहीं है, तो हमको मानना पड़ेगा, है ना। चलिए मानते हैं, माना कि इस एग्जाम में ये नहीं आएगा, एग्जाम में ऐसे दिया रहेगा, खाली बोलेगा कि पूर्णांक है ना, तो आप पूर्णांक को ज्ञात करने बोलेगा, ठीक है, जो कि हम लोग अगले एक्सरसाइज में पढ़ेंगे। अभी हम लोग खाली समीकरण बनाने सीखते हैं। माना कि एक धनात्मक पूर्णांक, पॉजिटिव के बारे में बोल रहा ना, एक धनात्मक पूर्णांक को क्या मान लेते हैं बोलिए, एक धनात्मक पूर्णांक को एक्स मानते हैं, तो दूसरा धनात्मक पूर्णांक क्या होगा, इसके जस्ट बाद क्या होगा, हमको नहीं पता कि कितना, अगर ये पाँच है तो छः हो जाएगा, तो मतलब देखिए पाँच के बाद छः, दस के बाद ग्यारह, कितना बढ़ रहा है, एक बढ़ रहा, तो इसलिए यहाँ पे भी क्या होगा, एक यहाँ पे बढ़ जाएगा, ठीक है। इसलिए अब बोलता है क्या, देखिए प्रश्न से क्या बोलता है कि इन दोनों पूर्णांकों का गुणनफल गुना करेंगे तो, तो दोनों गुना कर दीजिए, एक्स और एक्स प्लस वन। बोलता है इन दोनों पूर्णांकों को गुणनफल कितना है, गुणनफल कितना दिया हुआ है, तीन सौ छः दिया हुआ है। अब देखिए गुना कीजिए, एक्स को एक्स से गुना करेंगे एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एक्स को वन से करेंगे तो क्या होगा, एक्स हो जाएगा। ये तीन सौ छः के इधर लाइए, बराबर जीरो हो गया आंसर। यही करने बोल रहा है। अब बोलेगा पूर्णांक ज्ञात कीजिए, तो इसका जो आपको क्या करना पड़ेगा, फैक्टर करना पड़ेगा, तोड़ना पड़ेगा, कितना तोड़े कितना जोड़े कि हमारा एक्स से आ जाए। ओके, इतने करने की कोशिश है। <clears throat> चलिए देखिए आयु वाला भी आपको पढ़ना होगा, और आपने इससे पहले चैप्टर में पढ़ा होगा आयु वाला, याद होगा आपको, है ना। इससे पहले भी मैंने आपको आयु वाला पढ़ाया है, थ्री पॉइंट कुछ में है, दो चार वाला रैखिक समीकरण में आयु वाला भी सवाल दिया हुआ है। बोला गया रोहन की माँ उससे 26 वर्ष बड़ी है, मतलब रोहन की माँ रोहन से 26 साल बड़ी है। अब से तीन वर्ष बाद उसकी आयु का गुणनफल 360 है। तो पहले तो मान लेना पड़ेगा कि रोहन की उम्र कितनी है, तब नहीं पता करेंगे कि रोहन की, रोहन की जो उम्र है उससे छब्बीस साल बड़ी उसकी माँ, यानी कि रोहन अगर एक साल का है तो उसकी माँ सत्ताईस साल का होगा, ठीक है। रोहन अगर चार साल का है तो उसकी माँ तीस साल का होगा। ये तो पता नहीं है कितना साल का रोहन है, तो मानना पड़ेगा, माना कि रोहन की आयु कितना मान लें, एक वर्ष है ना, रोहन एक साल का है, तथा माँ की आयु, तो रोहन की माँ की आयु कितना हो जाएगा, छब्बीस साल बड़ा है ना, तो एक्स प्लस छब्बीस साल, छब्बीस साल उसकी माँ बड़ी है, हो गया। अब प्रश्न से बोलता है, देखिए क्या बोलता है प्रश्न से, ये बात बोलता है, अब से तीन वर्ष बाद उनकी आयु का गुणनफल, तीन साल बाद, अगर मतलब ये अभी वर्तमान की आयु है कि रोहन अभी एक साल का है, तो तीन साल बाद कितना हो जाएगा, एक्स प्लस थ्री। अगर रोहन एक साल का है तो तीन साल बाद चार साल का हो जाएगा। अगर रोहन अभी पाँच साल का है तो तीन साल बाद आठ हो जाएगा, मतलब तीन जुड़ेगा। तो जब तीन साल रोहन बढ़ेगा तो अम्मी का भी तो उम्र तीन साल बढ़ जाएगा, है ना जी। तो हमको पता नहीं कि रोहन कितना साल का है, तो प्लस कर देंगे। तो बोला गया उनकी अब से तीन वर्ष बाद जो उनकी आयु होगा उसको गुना कर दीजिए। तो रोहन अभी एक साल का है और तीन साल बाद तीन जुड़ जाएगा। उसकी माँ अभी एक से प्लस छब्बीस साल का है, अभी कितना साल का है पता नहीं है, तो तीन साल बाद इसकी माँ भी तीन साल बाद हो जाएगी। और दोनों को गुना करेंगे तो कितना आएगा, तीन सौ। और देखो ई वाला ई दोनों गुना हुआ ना आपस में, दोनों गुना हो गया।
तो x प्लस थ्री हो गया और यहाँ पे x प्लस छब्बीस और तीन उनतीस बराबर तीन सौ साठ। अब क्या करना होगा भाई, गुना करिए होगा, गुना कीजिए, x को x करेंगे एक्स स्क्वायर, x को उनतीस करेंगे तो उनतीस एक्स, थ्री को x करेंगे थ्री एक्स, उनतीस दिया सतासी, इसको इधर लाइए तो तीन सौ साठ बराबर जीरो, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, उनतीस और तीन कितना हो गया बत्तीस एक्स हो जाएगा। और ये घटा लीजिए, दस में सात घटेगा तीन, और आठ सात पंद्रह, तीन सौ साठ में से सतासी बाईस उनतीस करो, दस में सात घटेगा तीन, पंद्रह आठ सात दो सौ तिहत्तर आ रहा, क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है, है ना। तो ये होगा दो सौ तिहत्तर इसका right answer, x square plus बत्तीस एक्स माइनस दो सौ तिहत्तर, ठीक है। ऐसे बना के छोड़ देना, और कुछ करना नहीं है। अगर बोलेगा कि रोहन की उम्र बताइए, उसकी माँ की उम्र बताइए, तो सेम बताना पड़ेगा, है ना। इसके पहले आपने दो चार वाले रैखिक समीकरण में पढ़ा है और इसमें भी आपको ऐसा सवाल मिलेगा, तो सेम ऐसी प्रोसेस ले जाना है और बोलेगा कि रोहन और उसकी माँ का आयु ज्ञात करें, तो बस इसको फैक्टर कीजिए और क्या गुणनखंड निकालना होगा। ये क्वेश्चन नंबर फोर है, आई थिंक ये लास्ट क्वेश्चन होगा। देखिए क्या बोला गया, एक ट्रेन एक समान गति से चार सौ अस्सी किलोमीटर की दूरी तय करती है। ये अपना चाल से चल रही होगी, चार सौ अस्सी किलोमीटर दूरी तय किया। अगर बोलता गति आठ किलोमीटर प्रति घंटा कम कर देंगे तो दूरी, अ, समय जो है तीन घंटा और ज़्यादा लगेगा। चलिए तो पहले हम मानते हैं ट्रेन की चाल। देखिए माना कि, माना कि ट्रेन की चाल, ट्रेन की च-, क्या चाल क्या मानेंगे, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा। ओके हो गया। अब यहाँ पे हम जानते हैं एक चीज़ हम जाने, एक फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, क्योंकि समय बराबर तो दूरी बटा दूरी बटे चाल क्या होता है, समय होता है ना, दूरी बटे चाल समय होता है। अब देखिए ये डायरेक्ट हम यहाँ पे लिख देते हैं, ये सॉल्व करते हैं यहाँ पे, ठीक है ना, इसलिए प्रश्न ऐसे लिखते हैं। तो पहले बोलता कि एक ट्रेन एक समान गति से चार सौ अस्सी किलोमीटर की स्पीड से जा रही है, चार सौ अस्सी किलोमीटर गया एक चाल से, मतलब मानते कि साठ की स्पीड से गया होगा, कितनों भी गया होगा, लेकिन जब चाल कम कर देगा तो समय ज़्यादा लगेगा कि कम लगेगा, समय ज़्यादा लगेगा, है ना। तो जब इसके स्पीड में जा रहा था इतना दूर गया एक्स के स्पीड में, और अब जो है आठ घंटा कम कर दिया स्पीड में, तो समय जो है ज़्यादा लगेगा, तीन घंटा ज़्यादा लगेगा। तो कौन सा चाल में ज़्यादा समय लग रहा? देखिए पहला चाल है 480, देखिए 480 बटे एक्स, इसमें कुछ समय लगेगा जाने में, और 480 बटे एक्स माइनस आठ, यहाँ पे चाल कम कर दिए। चाल यहाँ पे है, मान लीजिए यहाँ पे 10 के स्पीड में है, तो 10 के स्पीड में काटिए तो कितना होगा, 48 के स्पीड होगा। यहाँ पे 10 की स्पीड में तो 10 में से 8 घटाएंगे 2, और 2 से काटेंगे तो कितना होगा, 24। तो यहाँ पे चाल अगर कम करेंगे, चाल अगर कम करेंगे तो ऑटोमेटिक समय क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। देखिए इसको हम अगर मान लें चाल एक्स होगा, सपोज that चाल अगर एक्स, चाल अगर 10 की स्पीड जा रहा है ट्रेन, तो कितना हो गया, 48 मिनट या सेकंड जो भी टाइम लगेगा। यहाँ पे 10 की स्पीड में जाएगा तो देखिए 10 में 60 घटेगा 2, दो दूना चार, दो चौका आठ, दो जीरो, दो सौ चालीस आ गया। तो पता ये चला कि चाल कमेगा तो समय ज़्यादा लगेगा, तो ज़्यादा ये है और कम यहाँ पे ये है ना, क्योंकि ज़्यादा समय ले ये ले रहा, कम समय ये ले रहा, तो ज़्यादा में से कम को घटाना है, ठीक है। तो ज़्यादा कौन हो जाएगा, 480 दूरी एक्स माइनस आठ, और कम कितना लग रहा, 480 बटे एक्स, कितना कम लग रहा, कितना समय ज़्यादा लग रहा, तीन घंटा। ये बोल रहा तीन घंटा जो है अधिक समय लगता है, जब इसको घटाएंगे ना तो कितना अधिक समय लगता है, तीन घंटा। अब इसको जो है हम लोग सोल्व करेंगे, एलसीएम लेंगे, एक्स माइनस आठ और एक्स, एक्स माइनस आठ कट जाएगा इससे, एक्स से गुना करेंगे तो कितना होगा, चार सौ अस्सी एक्स माइनस एक्स को गुना करेंगे कट जाएगा। अब 480 को एक्स माइनस आठ से गुना करना पड़ेगा, बराबर में तीन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए 480 रहेगा, 480 एक्स रहेगा, माइनस चार सौ अस्सी एक्स माइनस माइनस प्लस, काटे गुना करेंगे जीरो आठ आठ चौसठ के चार बचा छः, आठ सौ बत्तीस छत्तीस सैंतीस आठ सौ बत्तीस छः अड़तीस। और यहाँ पे आप गुना करें, एक्स को एक्स से गुना करेंगे एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और एक्स को आठ से करेंगे तो माइनस एट एक्स हो जाएगा, बराबर में तीन हो जाएगा। यहाँ पर एक चीज़ देखिए, ये 480 प्लस में 480 माइनस में कट गया है ना। अब बचाइए एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स को तीन से गुना करो, एक्स स्क्वायर को तीन से गुना करेंगे, ऐसे लिख लेते हैं three into x square minus eight x. अब बराबर में क्या है, कितना, अड़तीस चालीस, गुना कीजिए तीन से, तीन एक्स स्क्वायर तीन आठ चौबीस, मत करो तीन से गुना, डायरेक्ट तीन से काट दो ना इसको, तीन से डायरेक्ट काट देते हैं, अच्छा रहेगा। तीन का पड़स कट जाएगा, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन आठ चौबीस, zero, x square minus eight x बराबर बारह सौ अस्सी। इसको इधर लेके चले आइए तो x square minus eight x minus बारह सौ अस्सी बराबर जीरो। तो यही हो गया हमारा समीकरण। अब अगर आगे बोलेगा कि ट्रेन की चाल ज्ञात कीजिए, अब इसको हल करेंगे तो ट्रेन की चाल हमको पता चल जाएगा, ठीक है। तो अभी हम, हम लोग सीख लिए कि हम लोग समीकरण कैसे बनाना है। समीकरण बनाना आपको आ जाएगा तो सब सवाल आपको आराम से डील करने आ जाएगा। क्योंकि इसके बाद नॉर्मल बनाना, आपने बहुपद में पढ़ा होगा इसको बनाने के लिए, द्विघात समीकरण भी आपने पढ़ा, इसे पढ़ेंगे तो हम पूरा डिटेल्स समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अभी आपको जो है समीकरण बनाने आ गया अच्छे तरीके से। नीचे कमेंट कीजिएगा आज का ये क्लास 4.1 कैसा, कैसा लगा, ओके। और जस्ट फिर जो है नेक्स्ट टाइम 4.2 वगैरह अपलोड होते रहेगा, ठीक है। तो बने रहिए और प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए। अगर आप लोग इसके पहले वाला नहीं पढ़े होंगे तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसमें जाके जो है आप पूरी वीडियो को एक लाइन से देख सकते हैं। वैसे आप अगर आपको हमारा कोर्स में ज्वाइन होना होगा, इसका पीडीएफ नोट्स वगैरह चाहिए, मैथ का और भी मे-, main paper, important question, very very important question का पीडीएफ चाहिए, नोट्स चाहिए, तो आप हमारे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं जो यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। That's all, thank you everyone, bye.